Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस certificate physical and human geography GC Leong के कोर्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। चैप्टर वन में ही अभी हम लोग हैं और आज इसके पार्ट थर्ड की हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि पिछले हफ्ते के जो लास्ट वीक के जो तीन लेक्चर्स थे वहां पर आपने चीज़ों को थोड़ा बहुत समझा, इस बुक को हमने स्टार्ट किया है और वहां पर जो लास्ट पार्ट हमने जहां पर बात की थी, हम बात कर रहे थे स्फेरिसिटी ऑफ द earth, ठीक है, कि धरती गोल है उसके लिए क्या-क्या हमारे पास एविडेंसेस हैं उनकी हमने बात की थी। और लास्ट टाइम पे जो लास्ट टॉपिक हमने जहां पर पिछला लेक्चर छोड़ा था, लीव किया था, वो था कि earth के जो मूवमेंट्स हैं उसमें हमने रोटेशन के बारे में जाना था, ठीक है, कि किस तरीके से रोटेशन होने की वजह से क्या होता है, डे एंड नाइट होता है। और मैंने आपको बताया था कि जो दूसरा मूवमेंट है, यानी कि जो रिवॉल्यूशन अराउंड दी सन का जो मूवमेंट है, ठीक है, कि earth जो सन के अराउंड रिवॉल्व करती है इन एन इलेप्टिकल पाथ या एलिप्टिकल ऑर्बिट में, जिसकी वजह से seasons होते हैं, ठीक है, कि साल में जब गर्मी सीजन होता है, जब सर्दियों का सीजन होता है, वो किस तरीके से होता है वो आज हमें समझना है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट मूवमेंट है एक तरीके से, ठीक है। तो आज उसको हम समझेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मैं एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये वीडियो सीरीज पसंद आ रही है, वो ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों अपने कलीग्स के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि लोगों को ये पता लगना चाहिए कि इस तरीके का कोई कोर्स वगैरह जो है वो यहाँ पर चल रहा है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बातें पहुँच पाएँ, ये कोर्स पहुँच पाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी हेल्प मिल पाए, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए सो that की वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो बिल्कुल मिस ना हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए आज हम बात करेंगे Earth's Revolution को लेकर, ठीक है। देखिए earth revolution का मतलब वही है कि जब वो सन के अबाउट रिवॉल्व कर रही है, सन के चारों तरफ, और किस डायरेक्शन में करती है ये मैंने आपको पिछली बार बताया था, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। जब हम ऊपर से अगर देख रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में वो मूव कर रही है, यानी कि इस तरीके से। When the earth revolves around the sun, it spins on an elliptical path, ठीक है, इलिप्टिकल पाथ में वो मूव करती है। स्पीड कितनी है देखिए, बहुत तेज है, 18.5 मिलियन पर सेकंड, सॉरी माइल्स पर सेकंड, ठीक है, काफी तेज स्पीड है। या फिर आप इसको कह सकते हैं 66,600 माइल्स पर आवर, ठीक है। तो स्पीड जो है काफी तेज है, ठीक है। इसके बाद आगे देखिए, वन कंप्लीट रिवॉल्यूशन जो है उसमें कितना टाइम लगता है, ये हमने पिछले बार भी बात की थी, 365 एंड वन बाई फोर डेज, ठीक है। और ये वन बाई फोर जो डेज है वही आगे जाके जो है चार साल में एक दिन बन के क्या बन जाता है, एक लीप ईयर। तो यहाँ पर यही लिखा गया है कि it is not possible to show a quarter of a day in a calendar, ठीक है। एक चौथाई जो दिन है उसको कैलेंडर में नहीं दिखा सकते हैं, इसलिए जो नॉर्मल ईयर है उसको 365 दिन का लिया जाता है और एक्स्ट्रा डे को ऐड कर दिया जाता है हर चार साल में, जिससे बन जाता है एक लीप ईयर। और लीप ईयर में हो जाते हैं कितने, 366 डेज, ठीक है। ये आप लोगों को पता है, जिसमें फरवरी के महीने में 29 डेज होते हैं, ठीक है, फरवरी के महीने में हर चार साल में, ठीक। जैसे कि 2020 चल रहा है तो 2020 ये जो था एक लीप ईयर था। आपने देखा होगा कि 2020 में जो फरवरी का महीना था उसमें 29 दिन थे, ठीक है, और हर चार साल में ये आता है, तो अगला जो आएगा वो 2024 में आएगा, ठीक। इसके बाद देखिए, इसकी वजह से जो डेज और नाइट की लेंथ है वो वेरी करती है, ये भी समझना जरूरी है। हमने पिछले पार्ट में ये तो जाना था कि जो रोटेशन होता है earth का अपनी एक्सिस के अबाउट जो रोटेट करती है उससे डेज एंड नाइट होते हैं, ठीक है। लेकिन अब हमें यह पता है कि जो डेज एंड नाइट होते हैं, आपने भी ये चीज खुद भी नोटिस की होगी कि साल भर डेज और नाइट जो होते हैं वो बराबर समय के नहीं होते, ठीक है। सर्दियों में जनरली क्या होता है कि रातें लंबी होती हैं, ठीक है, जल्दी अंधेरा हो जाता है, सुबह सूरज देर से उगता है, तो आप कहते हैं कि रातें क्या है, लंबी होती हैं, दिन जो है वो छोटे होते हैं, ठीक है। और वही अगर आप समर्स की बात करें, अगर आप गर्मियों के सीजन की बात करें तो दिन जो है वो काफी लंबे होते हैं। जैसे आजकल भी आप लोग देख रहे हैं कि दिन काफी लंबे हैं, ठीक है, सुबह उजाला जो है काफी जल्दी हो जाता है, सूरज काफी जल्दी निकल आता है, और उसके बाद रात को भी आप देखेंगे तो काफी लंबे समय तक, शाम के समय में काफी लंबे समय तक जो है वो उजाला बना रहता है, ठीक है। तो आजकल के दिनों में क्या है कि जो डेज है दे आर लॉन्गर और नाइट्स जो है वो थोड़ा सा शॉर्टर होती है, ठीक है। तो ये जो इफेक्ट है कि लेंथ ऑफ डे और नाइट जो वेरी करता है वो किस वजह से है, वो रिवॉल्यूशन की वजह से भी है और टिल्ट की वजह से भी है, ठीक है। ये दोनों चीजों को हम समझते हैं, ठीक है। यहां पर तो बेसिकली मैं कहूंगा कि थ्योरी दी हुई है, इसको आप पढ़ेंगे, इसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे, लेकिन पहले हम जाके इसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से समझेंगे ताकि हमें ये कंसेप्ट जो है बिल्कुल क्लियर हो जाए और कभी भी इस कंसेप्ट पे हम लोग गलती ना करें, ठीक है। चलिए तो इसको वहां पर थोड़ा सा पहले देखते हैं, समझते हैं। देखिए इसको आप यहां पर समझिए पहले अच्छे से कि ये क्या चीज है। यहां पर आपको बेसिकली चार फेज दिखाए गए हैं, ठीक है। और ये जो फेजेस है मैं आपको बता दूं कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए इक्विनॉक्स, यहां पर पहले आपको दो वर्ड देखने को मिल रहे हैं, one is your equinox another one is your solstice, ठीक है। इक्विनॉक्स जो वर्ड है इसका मतलब होता है इक्वल नाइट्स, ठीक है। जो रातें हैं वो बराबर है, यानी कि रातें और दिन क्या है, बराबर है, that is at the equinox. और सॉल्स्टिस का मतलब क्या होता है कि जो आपके दिन है वो बड़े होंगे या फिर जो आपकी रात है वो बड़ी होंगी, ठीक। जून सॉल्स्टिस की बात है तो अगर हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात करें तो पहले तो आप एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जून सॉलिस्टिस को समर सॉलिस्टिस बोलते हैं, ये यूनिवर्सल नहीं है, ठीक। क्यों यूनिवर्सल नहीं है मैं भी बताता हूं आपको, ठीक है। और दिसंबर सॉलिस्टिस को जो विंटर सॉलिस्टिस बोलते हैं ये यूनिवर्सल नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा, एक बात तो ये है, ठीक। इसके बाद पहले आप क्या कीजिए, पहले आप इनकी डेट्स नोट डाउन कीजिए। 21 मार्च, ठीक है, मार्च जो इक्विनॉक्स है that is 21 March, June solstice is 21 June again, September equinox जो है that is 23 सितंबर, और जो दिसंबर सॉल्स्टिस है that is eight 22 दिसंबर, ठीक। पहले तो आप ये डेट नोट डाउन कीजिए। इसके बाद आप दूसरा कंसेप्ट एक और ये समझिए जो मैं आपको समझा रहा हूं कि समर और विंटर वो कैसे होगा, ठीक है। अगर आपका जो earth है, देखिए आप पहले किसी भी एक फिगर में समझिए, चलिए आइए इस फिगर में ही समझते हैं। देखिए अगर ये earth ऐसी होती, मतलब earth की जो एक्सिस है, अगर मान लीजिए इस तरीके से स्ट्रेट एक्सिस होती, ठीक है, देखिए अगर earth की इस एक्सिस जो है वो ऐसी होती तो पूरा का पूरा जो earth है, मतलब उसकी जो हर जगह पे आप कह सकते हैं कि जो समर थे या जो विंटर था या जो डेज एंड नाइट की ड्यूरेशन है वो बराबर होती, लेकिन ऐसा नहीं है। हमें पता है कि earth की जो एक्सिस है वो ये है, ठीक, और ये अपनी एक्सिस से इस डायरेक्शन को अगर आप बात करें, आप इस एक्सिस की बात करें तो this is 23.5 degree पर ये क्या है, इंक्लाइंड है, ठीक है। या फिर आप कहें कि जो इसका ये वाला प्लेन है, इस प्लेन से अगर आप बात करें इस वाले एंगल की तो this becomes your 66.5 degrees, ठीक। ये इतना क्या है, टिल्ट है, ठीक है ना। और इस टिल्ट होने की वजह से ही, टिल्ट होने की वजह से ही क्या है, जो हमारे seasons होते हैं, समर सीजन विंटर सीजन, वो इसी वजह से होते हैं। पहली बात तो ये समझिए, ठीक। अब हम कब कहेंगे कि हमारा समर सीजन है या हम कब कहेंगे कि हमारा विंटर सीजन है, इसके लिए आपको एक चीज ये समझनी है कि हमारे पास दो हेमिस्फीयर है, ठीक है। जब हम इस कंसेप्ट की बात कर रहे हैं तो आप ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर के कंसेप्ट को भूल जाइए, आपको सिर्फ दो हेमिस्फीयर याद रखने हैं, that is your northern hemisphere and southern hemisphere, ठीक है। अब देखिए ये आप बात को ध्यान रखिएगा। सबसे पहली चीज तो आप ये देख लीजिए, मान लीजिए ये इक्वेटर इस तरीके से, आप ये बात ध्यान रखिए कि जो भी हेमिस्फीयर earth सॉरी सन की तरफ को टिल्टेड है, ठीक है, जो भी हेमिस्फीयर सन की तरफ को टिल्टेड है वहां पर समर होगा। जैसे कि आप इस वाले फिगर में देख सकते हैं, ये वाला कौन सा हेमिस्फीयर है, this is your northern hemisphere, ठीक है, ये सन की तरफ को टिल्टेड है, यानी कि इस समय पे, यानी कि ये जो समय मैं आपको बता रहा हूं जून का समय है, ठीक है, यानी कि आप कह सकते हैं कि मार्च से लेकर सितंबर तक का जो समय है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कौन सा समय होगा, that will be the summer season, ठीक है। इंडिया भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है, तो आपको पता है कि इंडिया के रिस्पेक्ट में आप लोग मतलब एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि मार्च से लेकर सितंबर तक लगभग यहां पर क्या रहता है, समर सीजन रहता है, ठीक है, ये बात आप समझ गए।
इसके बाद आप ये दूसरी वाली फिगर देखिए, यहां पर ये जो ये वाला हेमिस्फीयर है, ठीक है, ये अगर हमारा इक्वेटर है इस तरीके से, तो ये हमारा हेमिस्फीयर कौन सा है, दिस इज सदर्न हेमिस्फीयर। इस वाले फिगर में आप देखिए कि सदर्न हेमिस्फीयर जो है वो सन की तरफ को टिल्टेड है, ठीक है, यानी कि इस वाले जगह की आप बात करें, आप यहां पर कंट्री ले लीजिए, मान लीजिए एग्जांपल के तौर पर ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है, तो सदर्न हेमिस्फीयर में होने की वजह से ऑस्ट्रेलिया में क्या होगा कि सितंबर से लेकर मार्च तक, सितंबर से लेकर मार्च तक ऑस्ट्रेलिया में क्या रहेगा, समर सीजन रहेगा, ठीक है। और तो ये चीज आपको बड़ी एक तो क्लियर हो गई है कि कब हम कहेंगे कि किसी भी हेमिस्फीयर में समर है या किसी भी हेमिस्फीयर में विंटर है, ठीक है। तो जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर है तो विंटर कहां होगा, सदर्न हेमिस्फीयर में, यानी कि इस वाले हेमिस्फीयर में क्या होगा, विंटर होगा यहां पर इस समय, ठीक है। और दूसरी बात, जब आप देख रहे हैं कि सदर्न हेमिस्फीयर में समर है तो विंटर कहां होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इस समय विंटर होगा, ठीक। यानी कि इंडिया की रिस्पेक्ट में आप बात करें तो सितंबर से लेकर मार्च तक लगभग यहां पर क्या रहता है, सर्दियों का मौसम रहता है या विंटर सीजन रहता है, ठीक है। यह आप बात समझ गए पहली चीज। दूसरी चीज मैं जो आपको बताना चाह रहा था कि समर सॉलिस्टिस और विंटर सॉलिस्टिस जो वर्ड है ये यूनिवर्सल नहीं है, ठीक है। आप इसको जून सॉलिस्टिस और दिसंबर सॉलिस्टिस बोल सकते हैं, ये वर्ड्स तो यूनिवर्सल है, लेकिन वो समर कौन सा है, समर वाले को आप जून सॉलिस्टिस को समर बोलेंगे या आप दिसंबर वाले को समर बोलेंगे, वो डिपेंड करेगा कि आप किस हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। अगर मैंने जो यहां पर लिखा हुआ है कि June solstice is a summer solstice and December solstice is a winter solstice, ये मैंने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में लिखा है, ठीक है, क्योंकि हम इंडिया के बारे में पढ़ेंगे, इंडिया के बारे में हमें जानना है, तो इसलिए उसी के कंटेक्स्ट में मैंने लिखा है कि this is your winter and summer solstice इस तरीके से। लेकिन अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर की किसी कंट्री के बारे में बात करें, मान लीजिए आप ऑस्ट्रेलिया को लेकर बात करते हैं, ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया के केस में क्या है कि जो जून सॉलिस्टिस होगा, June solstice will be a winter solstice in the case of Australia, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, this will be a winter solstice in case of Australia, ठीक। और सिमिलरली अगर मैं बात करूं दिसंबर सॉलिस्टिस की, तो December solstice will be a summer solstice. कहां ये एक समर सॉलिस्टिस होगा, मैं बात कर रहा हूं ऑस्ट्रेलिया के टर्म्स में, ठीक है। ये बात आप समझ गए बहुत अच्छे से कि विंटर सॉलिस्टिस और समर सॉलिस्टिस जो वर्ड है they are not universal. June solstice, December solstice आप कह सकते हैं कि यूनिवर्सल है, लेकिन कौन सा समर होगा कौन सा विंटर होगा वो डिपेंड करता है कि हम किस हेमिस्फीयर को लेकर बात कर रहे हैं, ठीक है। पहली चीज आप ये समझ गए। चलिए आप इतना इस कंसेप्ट में समझ गए तो मैं आपको अब जो है थोड़ा सा आगे ले जाता हूं, अगले स्टेप की बात हम करते हैं। देखिए अब हम बात करते हैं एक एक स्पेसिफिक टर्म्स की, ठीक है, स्पेसिफिक चीजों को हम समझेंगे। देखिए ये वाली जो फिगर है इसमें आप साफ साफ देख सकते हैं कि जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है वो सन की तरफ को टिल्टेड है, यानी कि हम ये कौन से फिगर की बात कर रहे हैं, दिस इज, हम अगर इंडिया के रिस्पेक्ट में बात करते हैं या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में बात करते हैं तो पहली चीज तो यह है this is your June solstice की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और this is your समर सॉलिस्टिस, क्योंकि आप ध्यान रखिए हम सारी की सारी बात जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को लेके ही करेंगे, क्योंकि हमें इंडिया के बारे में जानना है, इंडिया के बारे में पढ़ना है और इंडिया जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही है, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या है कि ये हमारा जो है दिस इज अवर इक्वेटर, ठीक, this is our Tropic of Cancer and this is our Tropic of Capricorn, ठीक। ये इक्वेटर है, this is equator, this is our Tropic of Capricorn यानी कि जिसको बोलते हैं मकर रेखा, ठीक, and this is your Tropic of Cancer, ठीक, यानी कि कर्क रेखा। इसके ऊपर आप चले जाएंगे तो this will be your Arctic Circle and इसके नीचे आप आ जाएंगे तो this will be your Antarctic Circle, ठीक है, एंटार्क्टिक सर्कल। और ये जो ऊपर वाला होगा this will be 66 and half degree पर, this will be Arctic Circle, ठीक है, ये आप समझ गए। अब इसके बाद आप देखिए बात कर रहे हैं जून सॉलिस्टिस की, यानी कि 21 जून की, ठीक। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है लगभग इसके ऊपर जो सनरेज है वो कैसी पड़ेगी, स्ट्रेट, ठीक है। देखिए यहां पर अगर आप इस तरीके से सनरेज देखेंगे तो आपकी सनरेज जो है वो स्ट्रेट पड़ेंगी कहां पर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर, ठीक है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। और जितना ज्यादा आप इस धर की तरफ को बढ़ेंगे यानी कि टुवर्ड्स दी पोल आप जाएंगे तो आपकी जो सनरेज है वो क्या होती चली जाएंगी, स्लांट होती चली जाएंगी, ठीक है। और आपको जो जो यहां पर एक तरीके से आप देख रहे हैं कि आपको ये डार्क और लाइट वो दिखाया जा रहा है, ठीक है, कि आप देख रहे हैं कि earth क्या है, आधे में डार्क बनी है आधे में लाइट बनी है, तो इसका मतलब क्या है कि जो लाइट वाला पोर्शन है वहां पर सन चमक रहा है, ठीक है, और डार्क वाले पोर्शन में सन नहीं चमक रहा है, तो यानी कि डार्क वाले पोर्शन में तो अंधेरा है, ठीक। अब देखिए आप ये चीज देख सकते हैं इस फिगर से आपको बिल्कुल बिल्कुल मैं कहूंगा क्लियर है कि आप नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को देखिए, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो ये वाला रीजन है, ठीक है, यानी कि आर्कटिक सर्कल और उससे ऊपर वाला रीजन, वहां पर क्या है, पूरा का पूरा सन है, यानी कि वहां पर क्या होगा, पूरा का पूरा दिन है, ठीक है। और जो आप सदर्न हेमिस्फीयर में देख रहे हैं बियॉन्ड योर एंटार्क्टिक सर्कल, वहां पर आप देख सकते हैं कि क्या है, पूरा का पूरा अंधेरा है, यानी कि पूरी की पूरी वहां पर क्या है, रात है, 24 आवर्स, ठीक। और ये चीज जो है आपको एक चीज पता है कि हम यहां पर जो चीज आए हैं वो हम कहां से आए हैं, ये मैं बात कर रहा हूं 21 जून की, ठीक है। हमारा यहां पर क्या होता है, इसके ऊपर वाले रीजन में आपको पता है, ठीक है, अगर मैं इसको यहां से थोड़ा सा मिटाता हूं एक मिनट, यहां पर हमें पता है कि यहां पर हमारा क्या होता है, दिस इज our 21 मार्च, ठीक है। और 21 मार्च को और इसके बाद जब हम आगे बढ़ेंगे यहां पर, तो यहां पर हमारा क्या है, that is our 23 सितंबर, यानी कि इक्विनॉक्स है। और दोनों के दोनों इक्विनॉक्स में हमें पता है कि जो हमारा सन है वो ओवरहेड किसके होता है, इक्वेटर के, ठीक है। तो इक्वेटर के जब सन ओवरहेड है और जब यहां पर मार्च के बाद नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी बढ़ रही है, यानी कि आप कह रहे हैं कि समर सीजन आ रहा है, तो जो tropic of sorry Arctic circle और उसके ऊपर का रीजन है वहां पर धीमे धीमे क्या होगा कि सन की जो ड्यूरेशन है वो बढ़ने लगेगी, ठीक है। यानी कि यहां से वो ड्यूरेशन जो है वो बढ़ती जाएगी, यहां पर 21 जून को आके वो मैक्सिमम हो जाएगी और उसके बाद धीमे धीमे जो 21 जून के बाद से 23 सितंबर तक है उसके बाद जाके वो धीमे धीमे कम होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। इस रीजन की बात कर रहा हूं मैं, ट्रॉप ये आर्कटिक सर्कल और उससे ऊपर के बाद, ठीक है। और 23 सितंबर के बाद क्या होगा, 23 सितंबर के बाद जब यहां पर विंटर सीजन स्टार्ट होगा तो इसका जस्ट अपोजिट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। देखिए उसको मैं आपको अगले फिगर में समझाता हूं क्या होगा। ये देखिए यहां पर हम आ जाते हैं, अगर अगर मैं इस टाइम की बात करूं तो ये कौन सा टाइम है, this is our twenty second December, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा ये इक्वेटर है, this is our Tropic of Cancer, this is our Tropic of Capricorn, ठीक है। ये हमारा आप जो आर्कटिक सर्कल और उससे ऊपर का रीजन है, और ये वाला आपका नीचे कौन सा रीजन है, एंटार्क्टिक सर्कल या उससे नीचे का रीजन, ठीक है। क्योंकि इक्वेटर आपका ऐसे स्ट्रेट बनेगा, ठीक है, तो ये आपका ये है, ठीक है, ये ऐसे समझ गए आप। अब आप यहां पर देख सकते हैं कि आपकी जो सनरेज है वो डायरेक्ट कहां पर पड़ रही है, आपकी जो सनरेज है वो डायरेक्ट पड़ रही है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के पास, ठीक है। तो एक चीज आप और नोट डाउन कीजिएगा कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से नीचे मतलब साउथवर्ड और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर यानी कि नॉर्थवर्ड कभी भी जो सन है वो स्ट्रेट नहीं होता है, ठीक है। इस चीज को भी आप ध्यान रखिएगा कि कभी भी जो सन है वो इन दोनों रेस के ऊपर स्ट्रेट नहीं होता है। और वो क्यों है, वो क्यों है ये भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो जो earth की एक्सिस है, स्ट्रेट से अगर मैं बात करूं तो earth की एक्सिस कितनी टिल्ट है, साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है ना, साढ़े तेईस डिग्री टिल्ट है। और वही साढ़े तेईस डिग्री जो है इन दोनों जगहों के, ठीक है, वही साढ़े तेईस डिग्री का जो टिल्ट है वही इन दोनों जगहों का भी आपको पता है कि एक्सिस का एंगल है, ठीक है। आपको पता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन का जो एंगल है, ठीक है, किस तरीके से लेटीट्यूड वगैरह नापे जाते हैं, इसको हम अब ये बुक में अगले पार्ट में दिया है तो इसको अगले पार्ट में ही समझना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल आप समझ सकते हैं कि इक्वेटर यानी कि earth के सेंटर से आप किसी भी पोजीशन को, किसी भी प्लेस को अगर आप इस तरीके से जोड़ते हैं और ये एंगल अगर आप निकालते हैं, ठीक है, तो ये साढ़े तेईस डिग्री आएगा, ठीक। तो this is your angle for Tropic of Cancer. और सिमिलरली अगर आप यहां से बात करेंगे twenty three and half degree south, तो this is your Tropic of Capricorn, ठीक है, ये कैप्रिकॉन का है, दिस इज कैंसर का है, ठीक है ना।
तो इसलिए साढ़े तेईस डिग्री पे ही क्यों होता है, ये इसका जवाब ये है कि जो earth है उसका जो टिल्ट है वो भी साढ़े तेईस डिग्री का ही है। तो इसलिए साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ से बियॉन्ड जो है वो सन कभी भी स्ट्रेट नहीं होगा, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर की अगर कोई जगह है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से नीचे की कोई भी जगह है तो वहां पर कभी भी जो सन है वो ओवरहेड नहीं आ सकता, ठीक है। ये बात आपको समझनी है, ठीक है। तो इसके बाद जो मैं आपको बात समझा रहा हूं वो ये है कि आप देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का जो सॉरी जो आर्कटिक सर्कल से ऊपर का रीजन है, यहां पर पूरा का पूरा इस समय क्या है, अंधेरा है, ठीक है, यानी कि पूरी की पूरी रात है। और सिमिलरली आप देख सकते हैं कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न या उससे नीचे का जो रीजन है यहां पर पूरा का पूरा क्या है, दिन है, ठीक है। और ये धीमे धीमे कम बाकी होता रहता है। जैसे हम लोग ने पिछले, मैंने आपको जो फिगर दिखाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि 21 जून को क्या है कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है यानी कि आर्कटिक सर्कल से जो ऊपर का रीजन है वहां पर क्या है, हमेशा सूरज उगा हुआ है, ठीक है। वो धीमे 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 करके कम होगा, ठीक। मिड में आएगा वो लगभग आप कह सकते हैं जो आपका स्प्रिंग सॉलिस्टिस होता है, सॉरी जो ऑटम सॉलिस्टिस होता है 23 सितंबर को, और 22 दिसंबर को जाकर जब हमारा विंटर सॉलिस्टिस होता है तो वहां पर पूरा का पूरा वो क्या हो जाएगा, अंधेरा, ठीक। ये बात आप समझ गए। आर्कटिक सर्कल से ऊपर की मैं बात कर रहा हूं। और आपको एक चीज का और ध्यान देना है कि जो हमारे पोल्स हैं उनमें छह महीने उजाला और छह महीने अंधेरा रहता है, यानी कि छह महीने वहां पर डे लाइट और छह महीने नाइट रहती है एग्जैक्टली पोल्स पर, ठीक है। यानी कि अगर आप नॉर्दर्न पोल की बात करें, नॉर्थ पोल की अगर आप बात करते हैं तो नॉर्थ पोल में लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं कि जब हमारा जो स्प्रिंग इक्विनॉक्स है, यानी कि कब से होता है स्प्रिंग इक्विनॉक्स, 21 मार्च से लेकर जो हमारा दूसरा इक्विनॉक्स होता है autumn equinox, that is twenty third September तक, यहां पर इसमें पूरा का पूरा क्या रहेगा, उजाला, ठीक है। यानी कि यहां पर पूरा की पूरी डे लाइट रहेगी इस समय नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। जो सबसे ज्यादा होगी आपके इसका जो बीच का ड्यूरेशन है वहां पर, that is your twenty first of June को, ठीक। और बाकी यहां से लेकर यहां तक सिर्फ नॉर्दर्न पोल की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। इसके जो बीच के रीजन्स हैं, यानी कि वैसे रीजन्स तो आपका आर्कटिक सर्कल और उसके बियॉन्ड आता है, लेकिन उसमें थोड़ा बहुत अंतर है, यानी कि जितना रीजन आप कह सकते हैं कि पोल के पास होगा वहां पर उतना ज्यादा ड्यूरेशन की सनलाइट रहेगी, ठीक है। और नॉर्थ पोल की अगर मैं एग्जैक्टली बात करूं तो 21 मार्च से लेकर 23 सितंबर तक यहां पर पूरा का पूरा डे लाइट रहता है, ठीक। और वहीं अगर इसके हम बियॉन्ड चले जाएं, that is in the southern hemisphere, या साउथ पोल में हम चले जाएं, तो जस्ट इसका उल्टा, यानी कि 23 सितंबर से लेकर 23 सितंबर से लेकर 21 मार्च तक वहां पर क्या रहेगा, वहां पर डे लाइट रहेगी इस टाइम पर, ठीक है, जो कि पीक में होगी अपने इसके जो बीच का टाइम है that is your winter solstice के टाइम पर दिसंबर में, ठीक। यानी कि ये मैं बात कर रहा हूं एंटार्क्टिक सर्कल और उसके बियॉन्ड की, ठीक है। और इसी तरीके से जो भी प्लेसेस एंटार्क्टिक सर्कल या उससे नीचे की तरफ को है, वहां पर जो ड्यूरेशन ऑफ डार्कनेस है वो धीमे धीमे बदलेगी। तो आप समझ सकते हैं कि जब इस सीजन में यहां पर लाइट है, ठीक है, 21 मार्च से लेकर 23 सितंबर तक, तो 23 सितंबर से लेकर 23 मार्च, 21 मार्च तक क्या होगा, यहां पर अंधेरा होगा, सीधी सी बात है, ठीक है। सिमिलरली अगर 23 सितंबर से 21 मार्च तक यहां पर डे लाइट है साउथ पोल में, तो 21 मार्च से 23 सितंबर तक यहां पर क्या होगा, नाइट होगी, ठीक। और यही सीजन आपको पता है कि 21 मार्च से 23 सितंबर तक का जो सीजन है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, समर सीजन, ठीक है ना, ये आपको पता है। और जो इसका अगला सीजन आएगा वो विंटर हो जाएगा। सिमिलरली 23 सितंबर से लेकर 21 मार्च तक का जो सीजन है वो सदर्न हेमिस्फीयर में कौन सा सीजन है, that is again a summer season, ठीक है। और इसका जो उल्टा सीजन आएगा वो क्या हो जाएगा, विंटर सीजन, ठीक। तो I hope आपको ये कंसेप्ट जो मैंने बताया कि किस तरीके से जो ये चीजें हो रही हैं, कि कैसे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में या नॉर्दर्न पोल में कैसे छह महीने अंधेरा रहता है और कैसे छह महीने उजाला रहता है, वो I hope कि आपको इस फिगर से और इन चीजों से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। So this is the best possible way जिस तरीके से मैं आपको चीजें समझा सकता था, ठीक है ना। चलिए अब इसको हम दोबारा चलते हैं और बुक में थोड़ा बहुत चीजें जो दी हुई है उनको पढ़ लेते हैं, क्योंकि अब आपको वो चीजें जो वहां पर दी गई हैं वो बहुत अच्छे से समझ में और आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। चलिए देखिए, varying lengths of day and night की हम लोग बात कर लेते हैं कि एक्सिस ऑफ द earth जो है वो इंक्लाइंड है to the plane of the ecliptic, यानी कि the plane in which the earth orbits around the sun at an angle of 66 and half degree, ठीक है। मैंने आपको बताया कि जो प्लेन है, जैसे कि आपका ये earth है इस तरीके से, तो जो हमारा प्लेन ऑफ एलिप्स है यानी कि ये वाला, यहां से ये 66 एंड हाफ डिग्री रोटेटेड है यानी कि टिल्ट है, और अगर आप इसको यहां से देखेंगे तो this is around 23 and half degree, ठीक है ना, ये आप समझ गए। Giving rise to different seasons and varying lengths of day and night, ठीक। अगर जो एक्सिस है वो परपेंडिकुलर होती, यानी कि अगर एक्सिस हमारी ये होती, मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि अगर हमारी earth की एक्सिस ये वाली होती तो क्या होता कि इस तरीके से जो वेरिएशन है वो नहीं होता। तो all parts of the globe would have equal days and nights at all times of the year, but we know this is not so, ठीक है, ऐसा नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की विंटर में। अब आप देखिए बड़े ध्यान से उस फिगर को जो हमने पीछे समझाया है आपको, उसको आप साथ के साथ रिलेट करिए, ठीक है, कि अगर हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं विंटर में, यानी कि दिसंबर के टाइम पे, तो जैसे जैसे हम नॉर्थवर्ड जाएंगे तो जो हमारे डार्कनेस का आवर्स है वो बढ़ते जाएंगे। ये मैंने आपको बताया कि आर्कटिक सर्कल के बियॉन्ड आप जैसे जैसे जाएंगे दिसंबर के बाद, मतलब दिसंबर के टाइम पर तो पीक है, जब आप जा रहे हैं सितंबर से लेकर मार्च तक वो धीमे धीमे क्या हो रहा है कि वहां पर ड्यूरेशन बढ़ रहा है, यानी कि आप कहेंगे कि सितंबर से दिसंबर तक बढ़ रहा है, दिसंबर से फिर मार्च तक क्या होगा, वो धीमे धीमे कम होगा, और पीक कहां पर होगा उसका, दिसंबर में, ठीक है। यही चीज यहां पर लिखी गई है कि आर्कटिक सर्कल की अगर हम बात करते हैं, the sun never rises and there is darkness for the whole day in the mid winter on twenty second December, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को वहां पर क्या होता है कि सूरज नहीं उगता है। कहां पर लिखा गया है, आर्कटिक सर्कल पे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और बियॉन्ड द आर्कटिक सर्कल अगर हम बात कर रहे हैं, यानी कि उससे ऊपर का जो रीजन है, तो number of days with complete darkness increases until we reach the north pole. हम जैसे जैसे नॉर्थ पोल की तरफ को बढ़ेंगे, मैंने आपको बताया कि जितना आप नॉर्थ पोल की तरफ को जाते जाएंगे, नंबर ऑफ डेज आपके धीमे धीमे बढ़ते जाएंगे। सिर्फ आर्कटिक सर्कल की अगर हम बात कर रहे हैं तो आर्कटिक सर्कल में अंधेरा, पूरा का पूरा अंधेरा आप कह सकते हैं किस दिन होता है, बाईस दिसंबर के दिन। और जैसे जैसे आप नॉर्थवर्ड बढ़ेंगे तो आपके जो नंबर ऑफ डेज है विद कंप्लीट डार्कनेस वो बढ़ते जाएंगे, और नॉर्थ पोल में पूरे के पूरे छह महीने के लिए जो है वो अंधेरा रहेगा। कब से कब तक, ये आपको मैंने बताया है, तेईस सितंबर यानी कि स्प्रिंग सॉरी ऑटम इक्विनॉक्स से लेकर जो आपका स्प्रिंग इक्विनॉक्स आएगा इक्कीस मार्च वहां तक, ठीक है। देखिए, when half of the year will have darkness in the summer, अगर हम गर्मियों की बात कर रहे हैं तो कंडीशन जो है वो एग्जैक्टली रिवर्स हो जाएंगी। Day light increases as we go polewards. मैंने आपको फिर बताया कि जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ को बढ़ रहे हैं, ठीक है, अब आप दूसरी वाली फिगर की तरफ को समझिए कि जो मैंने आपको समझाया कि किस तरीके से डे लाइट वहां पर बढ़ रही है। एट द आर्कटिक सर्कल जो सन है वो कभी सेट होता ही नहीं है, यानी कि पूरे के पूरे चौबीस घंटे में सन जो सेट नहीं होता है वो किस दिन है, समर सोल्स्टिस यानी कि इक्कीस जून के दिन, ठीक है। और there is twenty four complete twenty four hour period of continuous daylight, ठीक। In summer the region north of the Arctic circle is popularly referred to as the land of the midnight sun, क्योंकि मैंने आपको बताया कि वहां पर क्या है कि नॉर्थ पोल में छह महीने के लिए क्या रहेगा, उजाला रहेगा, कंटिन्यूअस डे लाइट रहेगी। और कब से कब तक, इक्कीस मार्च से लेकर तेईस सितंबर तक, ठीक है। और जैसे जैसे आप आर्कटिक सर्कल से ऊपर को बढ़ते जाएंगे, जो आपके जैसे सर्दियों के समय पे क्या हो रहा था कि जो डार्कनेस के डेज है वो बढ़ रहे थे, सिमिलरली यहां पर अब क्या होगा कि जो डे लाइट के डेज हैं वो बढ़ेंगे, ठीक। यही चीज जो है इसने अगले फिगर में दिखाई हुई है वैसे बुक में, ठीक है, ये वो फिगर है, ठीक है। आप चाहें तो इसको यहां पर भी देख सकते हैं कि इक्कीस जून में जो ये वाला रीजन है, ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा उजाला है, ठीक है। सिमिलरली आप देखेंगे यहां पर पूरा का पूरा अंधेरा है, और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो दिसंबर का टाइम है यहां पर पूरा का पूरा क्या है, अंधेरा है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है या जो नॉर्थ पोल है, ठीक है, उसमें इक्कीस मार्च से लेकर तेईस सितंबर तक क्या रहेगा, पूरा का पूरा उजाला रहेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहां से लेकर यहां तक, ठीक है, this is your day light. और इसके बाद यहां से लेकर यहां तक अगर आप चलेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा अंधेरा, ठीक।
नॉर्थ पोल की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन आर्कटिक सर्कल से ऊपर को अगर आप बढ़ेंगे तो जैसे जैसे आप 21 मार्च से आगे बढ़ेंगे तो अंधेरा क्या है कि धीमे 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 बढ़ता जाएगा, ठीक। पीक पे होगा अंधेरा अपने यहां पर, यानी कि 21 जून को, और उसके बाद धीमे धीमे यहां से कम होगा और जो आपका सितंबर आएगा 23 सितंबर के बाद फिर वहां पर उजाला होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और 23 सितंबर से लेकर जो आपका ये वाला टाइम है, ठीक है, यहां पर जो आपका डार्कनेस आएगी, उसके बाद क्या होगा कि यहां से डार्कनेस बढ़नी शुरू होगी। 23 सितंबर के बाद डार्कनेस बढ़नी शुरू होगी, डार्कनेस अपने पीक पर होगी 22 दिसंबर को, उसके बाद फिर डार्कनेस धीमे धीमे कम होने लगेगी और 21 मार्च को जाकर डार्कनेस पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। ये मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट समझाया है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का। इसका जस्ट रिवर्स आप कर लीजिएगा सदर्न हेमिस्फीयर के लिए, ठीक है। जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उजाला है तो सदर्न हेमिस्फीयर में अंधेरा हो जाएगा, वहां पर अंधेरे मतलब डार्कनेस आ जाएगी, ठीक है। और जस्ट इसका उल्टा आप वहां पर कर लेंगे। टाइम ड्यूरेशन आपको जस्ट रिवर्स करनी है, बाकी कुछ नहीं है। अगर आप एक हेमिस्फीयर का अच्छे से समझ गए हैं तो दूसरा हेमिस्फीयर का आप जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद नीचे एक चीज और दी गई है, वही चीज यहां पर समझाई गई है कि सदर्न हेमिस्फीयर में the same process takes place except that the conditions are reversed, ठीक है। वहां पर जो टाइम ड्यूरेशन वगैरह है वो चेंज हो जाएगा। When it is summer in the northern hemisphere the southern continents will experience winter and mid summer at the north pole will be mid winter at the south pole, ठीक है। यानी कि जो मिड समर की हम बात कर रहे हैं नॉर्थ पोल में वो कब है, 21 जून को, तो उसी तरीके से साउथ पोल की हम बात करें तो वो वहां पर मिड विंटर हो जाएगा और इसका जस्ट उल्टा है, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं altitude of the midday sun, कि जो हमारा मिड डे सन है उसका एल्टीट्यूड या उसकी हाइट के बारे में बात कर लेते हैं। In the course of a year the earth's revolution around the sun with its axis inclined at 66.5 degree to the plane of ecliptic changes the apparent altitude of the midday sun, ठीक है। सन जो है वो वर्टिकली ओवरहेड होता है इक्वेटर के, किस दिन, जो दो इक्विनॉक्स है उन दिनों, 21 मार्च और 21 सितंबर या 23 सितंबर भी इसको बोला जाता है, ठीक है। जनरली वैसे 23 सितंबर रहता है ये। Though the date changes because the year is not 365 days, हमें पता है कि वो जो आधे मतलब वन फोर्थ जो डे आता है और उसकी वजह से जो 4 साल में लीप ईयर आता है, तो ये डेज थोड़ा बहुत जो है वो आगे पीछे होते हैं, ठीक है। लगभग आप देखेंगे तो 20 से लेकर 22-23 तक ये दिन जो है वो होते रहते हैं आगे पीछे, ठीक है, लगभग लगभग। लेकिन जो अगर आप डेट याद रखना चाहें तो 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर और 22 दिसंबर, ये डेट्स आप याद रखिएगा, ठीक। तो इसके बाद these two days are called equinoxes, इन दोनों डे को बोला जाता है इक्विनॉक्सेस, मतलब इक्वल नाइट्स, यानी कि इन दो डेज पे all parts of the world में इक्वल डेज और इक्वल नाइट्स होते हैं ड्यूरेशन के मामले में, ठीक है। After the March equinox the sun appears to move north, sun जो है वो नॉर्थ की तरफ को बढ़ता है और वर्टिकली ओवरहेड आ जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, किस दिन, जब हमारा 21 जून यानी कि समर सॉलिस्टिस होता है, ठीक है। This is known as June और समर सॉलिस्टिस, ठीक। लेकिन मैंने फिर से आपको बताया कि जून सॉलिस्टिस वर्ड जो है दैट इज यूनिवर्सल, लेकिन आप 23 एंड हाफ डिग्री जो नॉर्थ का टाइम है यानी कि जो जून सॉलिस्टिस है उसको आप समर सॉलिस्टिस यूनिवर्सली नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि वो जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसके लिए समर सॉलिस्टिस है, लेकिन अगर आप उसको सदर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो वो विंटर सॉलिस्टिस हो जाएगा, ठीक है ना। इसलिए इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। तो when the northern hemisphere will have its longest day and shortest night, तो 21 जून को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रात, ठीक है। और इसी के बाद अगर आप जस्ट इसके अपोजिट आ जाएं 6 महीने बाद, 22 दिसंबर को the sun will be overhead at the Tropic of Capricorn. जो सन है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर ओवरहेड होगा और उसको बोला जाएगा विंटर सॉलिस्टिस। फिर से मैं कहूंगा कि winter solstice is again not a correct word, या फिर आप कहें कि यूनिवर्सली वर्ड नहीं है। यूनिवर्सल वर्ड क्या हो सकता है इसके लिए, दिसंबर सॉलिस्टिस, ठीक है। हम इंडिया के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, तो उस केस में हमारा ये विंटर सॉलिस्टिस टर्म या कंसेप्ट ठीक है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, वहां पर लॉन्गेस्ट डे होगा और नाइट जो है वो सबसे छोटी होगी सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। यानी कि अगर आप जस्ट इसका उल्टा बात करें तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इस समय क्या होगा, सबसे छोटा दिन और सबसे लंबी रात, ठीक। The tropics thus mark the limits of the overhead sun. मैंने आपको वही बताया कि इन ट्रॉपिक्स के बियॉन्ड जो सन है वो कभी भी ओवरहेड नहीं होता है। For beyond these the sun is never overhead at any time of the year, ठीक। Such regions are marked by distinct seasonal changes, spring, summer, autumn and winter, ठीक है। अगर हम बियॉन्ड द आर्कटिक सर्कल और एंटार्क्टिक सर्कल के बियॉन्ड बात कर लें, जहां पर डार्कनेस 6 महीने रहती है और डे लाइट रहती है for the remaining half of the year, it's always cold, ठीक है। For even during the short summer the sun is never high in the sky. वो क्यों नहीं है, क्यों आपको पता है कि सन वहां पर कभी भी जो है डायरेक्टली ओवरहेड तो आएगा ही नहीं, ठीक है ना। वहां पर सन क्या है कि ओवरहेड नहीं आएगा, काफी ज्यादा स्लांट रेज आएंगी, तो उसकी वजह से क्या है कि वहां पर सन की जो रेज है वो हमेशा स्लांट रहने की वजह से वहां पर जो है गर्मियों में भी बहुत ज्यादा गर्मी नहीं होती है, ठीक है। Within the tropics, the midday sun varies very little from its vertical position at noon daily. The four seasons are almost indistinguishable. ठीक है, days and nights are almost equal all the year round, tropics के आसपास, ठीक है। आप ये वाली फिगर देख सकते हैं, ये आपका समर स्प्रिंग इक्विनॉक्स है, यानी कि जब आपका सन कहां पर है, ओवर द इक्वेटर। इसके बाद समर सॉलिस्टिस या जून सॉलिस्टिस आएगा, वहां पर आपका सन पहुंच जाएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। इसके बाद आपका ऑटम इक्विनॉक्स आएगा, 23 सितंबर को सन आपका वापस से आ चुका है इक्वेटर के ऊपर, और उसके बाद विंटर सॉलिस्टिस आएगा तो सन आपका आ चुका है कहां पर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर ओवरहेड। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा जो पोजीशन है वो सन की वेरी यहां पर नहीं कर रही है, ठीक है। लेकिन अगर हम कंपैरेटिवली बात करें पोल्स की, तो पोल्स में तो आपको पता है कि 6 महीने के लिए उजाला ही रहेगा और 6 महीने अंधेरा ही रहेगा, दोनों पोल्स में ऐसा होगा ही होगा। तो वहां पर काफी ज्यादा वेरिएशन है, ठीक है, जो seasons का वेरिएशन है वो वहां पर काफी ज्यादा है। और जो जगह ट्रॉपिक्स के जितने पास होगी, यानी कि आप कह सकते हैं ट्रॉपिकल रीजन में होगी, इक्वेटर के जितने पास होगी, वहां पर वेरिएशन उतना ही कम होगा, ठीक है। चाहे वो आप डे एंड नाइट के ड्यूरेशन की बात कर लें, चाहे आप सीजन के ड्यूरेशन की बात कर लें, बहुत ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि सीजन के चेंज होने की वजह से टेम्परेचर पर क्या इफेक्ट पड़ता है। देखिए, summer is usually associated with much heat and brightness and winter with cold and darkness. ये हमें पता है कि समर में क्या होता है, गर्मी होती है और ब्राइटनेस ज्यादा होती है, और विंटर्स में क्या होता है कि कोल्ड होता है और डार्कनेस होती है। तो ऐसा क्यों है, why this, why should this be so? देखिए, समर में क्या है, the wind is, the sun is higher in the sky than in the winter. ये आपने देखा होगा, आपने इसको खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा कि समर के टाइम में क्या होता है कि सन जो है वो ज्यादा ऊपर से जाता है, ठीक है, यानी कि उसका जो आप कहेंगे कि स्काई में ज्यादा हायर रहता है, ठीक है। When the sun is overhead, its rays fall almost vertically on the earth, ठीक है, concentrating its heat on the smaller area, temperature therefore rises and summers are always warm, ठीक है। इसके लिए मैं आपको एक बहुत सिंपल एग्जांपल बताता हूं, ठीक है। जिन लोगों को मतलब जो इसको विजुअलाइज कर पा रहे हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जो अगर नहीं कर पा रहे हैं तो उनके लिए मैं बहुत ही सिंपल एग्जांपल बताता हूं, आप सभी लोग इसको कर सकते हैं, ठीक है। आप सभी लोगों के पास मोबाइल है या टॉर्च, टॉर्च अगर नहीं भी है तो आज की डेट में मोबाइल तो सबके पास है, ठीक है ना। तो मोबाइल की फ्लैश लाइट का आप लोग इसमें यूज करिएगा और एक पेपर लीजिएगा, एक प्लेन ऐसा पेपर लेंगे आप, ठीक है। और एक्सपेरिमेंट आपको करना पड़ेगा रात में, जिस समय बाकी जगह डार्क, मतलब बाकी कमरा डार्क है, ठीक है। आप क्या करेंगे कि एक बार आप जो टॉर्च की रेज है वो आप ऐसे रखेंगे कागज के ऊपर से ओवरहेड, ठीक है। तो आप यहां पर नीचे देखेंगे एक छोटा सा सर्कल बनेगा, ठीक है। उसके बाद आपको इसकी हाइट चेंज नहीं करनी है, ठीक है, बात सुनिएगा ध्यान से, हाइट चेंज नहीं करनी है, बस एंगल चेंज करना है ऐसे करके, ठीक है। अब आप देखेंगे कि यहां पर जो सर्कल बनेगा वो थोड़ा सा बड़ा बनेगा, ठीक है। अब आप इससे खुद समझिएगा कि जो इंटेंसिटी है, ठीक है, अगर मैं इंटेंसिटी की बात कर रहा हूं तो टॉर्च सेम है, हाइट भी आपने सेम रखी है तो इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, सेम है, लेकिन, लेकिन जो स्लांटनेस होने की वजह से क्या है कि एरिया आपका बढ़ गया, ठीक है। और जैसे ही आपका एरिया बढ़ेगा तो इंटेंसिटी, अगर आप इसको सन से, अ, मतलब समझे, सन के साथ अगर आप इसका कंपेयर करें तो इंटेंसिटी सेम है। यहां पर तो हम सिर्फ लाइट इंटेंसिटी दिखेगी हमें, लेकिन अगर हम सन से बात करेंगे तो हमारी हीट भी आएगी, तो यानी कि हीट इंटेंसिटी सेम है लेकिन हमारा एरिया बढ़ जा रहा है जब हमारा रेस स्लांट हो रही है तब, ठीक है। तो उस केस में क्या है कि intensity per unit area, intensity per unit area इस केस में लेस होगी और इस केस में क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है। और जब हमारी इंटेंसिटी पर यूनिट एरिया ज्यादा होगी तो हमें यहां पर ज्यादा गर्मी मिलेगी और यहां पर हमें गर्मी कम मिलेगी, ठीक है। यही चीज यहां पर समझाई गई है कि जब हमारा सन जो है वो ओवरहेड है, यानी कि गर्मियों के समय में सन क्या है, ओवरहेड है, तो वो एक छोटे से एरिया में क्या करेगा, अपनी रेस को कंसंट्रेट करेगा, जो मैं आपको ये वाला केस बता रहा हूं, ठीक है ना। इसको आप घर में करके देखिएगा, जिन्होंने मतलब जो विजुअलाइज कर पाते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो कोई मतलब ज्यादा महंगा नहीं है, सस्ता सा एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। कागज आप लोगों के घर में सभी के है, मोबाइल सभी के घर में है, फ्लैश लाइट उसमें होती है, उससे आप इस एक्सपेरिमेंट को करके देखिएगा, आप खुद रियलाइज करेंगे कि ऐसा वाकई में होता है। जब आप थोड़ा सा स्लाइंट करेंगे तो आप देखेंगे कि जो सर्किल नीचे बन रहा है वो थोड़ा बड़ा सा बन रहा है, ठीक है ना। चलिए, और वहीं इसके वही बात कही गई है कि विंटर में जो रेज है वो ऑब्लिक हो जाती है, यानी कि स्लांट रेज है, तो they come through the atmosphere less directly and have much of their heat absorb by the atmospheric impurities and water vapour. और ये बात भी है कि अब जब विंटर में जब आपकी रेज ऑब्लिक आ रही है तो उनको एटमॉस्फेयर का ज्यादा पार्ट जो है वो कवर करना पड़ता है, ठीक है ना। ज्यादा पार्ट एटमॉस्फेयर का कवर करना पड़ेगा तो वहां पर जो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर और इंप्योरिटीज है वो थोड़ा बहुत उसको भी क्या कर लेंगी, वो उसको भी थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब कर लेंगी, ठीक है। और उसकी वजह से भी क्या होगा कि जो हमारा इंटेंसिटी है वो कम पड़ेगी, ठीक। सन रेज जो है वो फेंटली पड़ेंगी और वो ज्यादा बड़े एरिया के ऊपर स्प्रेड करेगी, जो मैंने आपको समझाया वहां पर। तो इसकी वजह से क्या है कि इंटेंसिटी कम हो जाएगी, इंटेंसिटी पर यूनिट एरिया, ठीक है, हीट कम हो जाएगी और Temperature जो है वो कम हो जाएगा, ठीक। और पहला तो ये कंसेप्ट है। दूसरा कंसेप्ट ये है कि अगर हम बात करते हैं समर की, समर में क्या है, हमें पता है कि जो दिन है वो लंबे होते हैं, नाइट्स छोटी होती हैं, ठीक। तो दिन में क्या होता है कि हीट आती है, यानी कि हीट गेन हो रहा है, ठीक है, और नाइट में क्या होगा कि हीट लॉस होता है, ठीक है। अब आपके अगर डेज लंबे हैं तो यानी कि हीट गेन जो है वो ज्यादा समय तक हो रहा है, ठीक है, और नाइट छोटी है यानी कि हीट लॉस कम समय तक हो रहा है। तो नेट अगर हम बात करते हैं नेट की, तो नेट हमारे पास क्या होगा, गेन होगा, ठीक है ना। सिमिलरली अगर हम विंटर की बात करते हैं तो नाइट्स लंबी होती है, यानी कि वहां पर हीट लॉस ज्यादा हो रहा है, दिन छोटे होते हैं और दिन में आपको पता है कि ज्यादा हीट भी नहीं आ रही है क्योंकि स्लांट होने की वजह से इंटेंसिटी पर यूनिट एरिया कम हो गया है, तो हीट ज्यादा भी नहीं आ रही है और कम समय के लिए भी आ रही है, ठीक। और विंटर में जो नाइट्स है वो लंबी है, उसकी वजह से जो हीट लॉस हो रहा है वो ज्यादा है, तो नेट वहां पर क्या होगा, लॉस, ठीक है। यही चीज यहां पर समझाई गई है कि गर्मियों के दिनों में डेज लॉन्गर है, नाइट्स जो है वो शॉर्टर है, and more heat is received over the longer day light duration. तो नाइट्स जो है वो शॉर्टर है and less heat is lost, there is net gain in the total heat received and temperature rises in summer, ठीक है। Shorter days and longer nights in winter account for the reverse effect. वही मैंने आपको बताया कि जब सर्दियों के दिनों में जब आपकी रातें जो है वो क्या हो जाएंगी, लंबी हो जाएंगी, लॉन्गर नाइट्स है, ठीक है। लॉन्गर नाइट्स होने की वजह से क्या होगा, लॉन्गर नाइट्स होने की वजह से आपका जो हीट लॉस है वो ज्यादा है, ठीक है, और हीट गेन क्या हो रहा है, कम हो रहा है। दिन में हीट गेन कम हो रहा है, नाइट में लॉस जो है वो ज्यादा हो रहा है, तो उसकी वजह से नेट क्या होगा, लॉस होगा और सर्दी यहां पर पड़ेगी, ठीक है। चलिए इसके बाद थोड़ा सा एक टॉपिक और है, that is about the dawn and twilight. इसको भी हम लोग यहीं पर कवर कर लेते हैं आज के लेक्चर में। देखिए क्या है Dawn एंड twilight, क्या होता है, the brief period between sunrise and full daylight is called dawn, जिसको सवेरा बोला जाता है, ठीक है ना। सवेरा मतलब जिस समय सनराइज हुआ है, ठीक है, सन अपने होराइजन पे है, राइज हो रहा है, और जब तक पूरी की पूरी फुल डे लाइट नहीं हो जाती तब तक के बीच का जो समय है, यानी कि जिसको थोड़ा बहुत आप देखते हैं जिसमें हल्का हल्का उजाला होता है, ठीक है, जो लोग अगर बहुत जल्दी उठते हैं तो वो लोग इसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं, ठीक है।
And that between sunset and complete darkness, और जिस समय सनसेट होता है और पूरी तरीके से जब तक अंधेरा होता है उसके बीच का जो टाइम पीरियड है उसको बोला जाता है twilight, ठीक। This is caused by the fact that during the periods of dawn and twilight the earth receives diffused और रिफ्लेक्टेड लाइट। Earth को उस समय डिफ्यूज्ड और रिफ्लेक्टेड लाइट मिलती है फ्रॉम द सन, ठीक है, while it is still below the horizon, ठीक। Since the sun rises and sets in the vertical path at the equator, the period during which reflected light is received is short. यह हमें पता है कि इक्वेटर के ऊपर सन क्या है कि वर्टिकल पाथ पे आता है, ठीक है, और टेम्परेट जो रीजन्स हैं यानी कि जो टेम्परेट लेटिट्यूड्स हैं, यानी कि हम बात करें बियॉन्ड द ट्रॉपिक्स, तो वहां पर सन कैसा है, स्लांट है, क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन की हम बात कर रहे हैं तो वहां पर कभी ना कभी तो सन ओवरहेड होगा, ठीक है। 21 जून में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है, 23 सितंबर को ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के ऊपर है, ठीक है ना, सॉरी 22 दिसंबर को, 23 सितंबर को तो इक्वेटर के ऊपर है, ठीक है ना। तो इसलिए टेम्परेट रीजन में आपको पता है कि जो सन है वो ऑब्लिक पाथ पर आता है और जो पीरियड ऑफ रिफ्लेक्टेड लाइट है वो लंबी है, ठीक है। और ये पोल्स पे अगर आप जाते हैं तो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, so the winter darkness is really only twilight most of the time. तो वहां पर जनरली क्या होता है कि twilight का जो समय है वो बना रहता है। और यहां पर आप इसको आप फिगर से भी देख सकते हैं कि इक्वेटर में जो पाथ है वो बहुत छोटा है, ठीक है। इक्वेटर में अगर आप पाथ की बात करते हैं क्योंकि स्ट्रेट लाइन पड़ रही है तो यहां पर केवल पाथ इतना सा है, ठीक है। होराइजन के अगर आप इसको ले लेंगे तो ए से लेकर बी तक का पाथ छोटा है। सिमिलरली अगर आप बात करते हैं टेम्परेट लेटीट्यूड में तो आप देखेंगे कि ये पाथ काफी लंबा हो जा रहा है। क्यों लंबा हो रहा है? क्योंकि जो सनरेज है वो ऑब्लिक पड़ रही है यहाँ पर, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यही कारण है। और यही चीज यहां पर लिखी गई है कि at the equator the sun rises and sets almost vertically, so the time it takes to pass through the twilight zone that is A से बी में will be shorter, and for the temperate latitude where the sun rises and sets obliquely, तो यहां पर जो time taken to pass through the twilight zone C D है वो लंबा रहेगा, ठीक है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि इक्वेटर का जो रीजन है वहां पर twilight और Dawn का जो समय है वो छोटा रहता है। और अगर हम टेम्परेट रीजन्स की बात करते हैं, टेम्परेट लेटीट्यूड्स की बात करते हैं या ट्रॉपिक से बाहर की बात करते हैं, beyond the tropics, northern hemisphere और सदर्न हेमिस्फीयर दोनों में, तो वहां पर क्या है कि जो twilight का ड्यूरेशन है, twilight का ड्यूरेशन की बात करें या Dawn के ड्यूरेशन की बात करें, वो थोड़ा सा लंबा रहेगा, ठीक है। चलिए तो आज इसको इतना ही रखते हैं। इसके बाद अब mathematical location of the places on the globe का जो टॉपिक है, इसमें हम लॉन्जिट्यूड्स किस तरीके से देखते हैं, लैटिट्यूड्स किस तरीके से देखते हैं, वो हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे। तो अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, अपने कमेंट्स वगैरह जरूर बताइएगा कि आपको जो मैंने यहाँ पर इस तरीके से फिगर वगैरह की हेल्प से ये चीज़ समझाई है, ये समझ में आया या नहीं आया, ठीक है। क्योंकि Geography में फिर से कहूँगा काफ़ी कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है, रटने की इसको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप रटेंगे तो फिर आपको चीज़ें जो है वो समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। इस तरीके से आप चीज़ों को समझते चलिए। मैं अपनी तरफ से बेस्ट पॉसिबल कोशिश कर रहा हूं कि जिस भी तरीके से आपको चीज़ें समझाई जा सके। और Geography के लिए मैं एक चीज़ ये भी मानता हूं कि ये मेरी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आप लोगों ने Geography जो मैंने पहले भी पढ़ाई है, चाहे वो physical geography है, चाहे वो इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट है, मैप्स वगैरह के यूज़, फिगर वगैरह के यूज़ को आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया है, सराहा है। तो ये मेरी एक जिम्मेदारी बनती है कि मैं आप लोगों को बेस्ट इलस्ट्रेशंस या बेस्ट विजुअलाइजेशंस के हेल्प से चीज़ों को समझाऊं, ठीक है। तो जितना भी पॉसिबल हो सकता है, जितना भी रिसोर्सेज हमें परमिट कर रहे हैं, उतना मैं बेस्ट पॉसिबल आप लोगों के लिए करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। आप लोगों को इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही हैं, नहीं आ रही हैं, आप लोग प्लीज़ इसके बारे में भी थोड़ा सा ज़रूर बताइएगा, ठीक है। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर उनको कंटेंट पसंद आ रहा है तो वो लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए सो that की वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो मिस ना हो, ठीक है। बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं, कुछ भी पूछना चाहें या कुछ भी बताना चाहें तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज़ भी कर सकते हैं, that is ookul dot C O at the rate Gmail dot com, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।